हालो एव्रीवन आज के इस वीडियो में मैं आपनों को बताने वाली हूं कि Microsoft Teams में कैसे आप वर्चुल बैक्राउंड सेट कर सकते हैं अगर आप देख रहे हो तो बैक्राउंड में इस टाइम पर मेरे बैक्राउंड में पीछे में विंडो आ रही है जहां पर मैं बैठी हूं अगर मैं आप चाहते हो कि वर्चुल बैक्ग्राउंड इसमें सेट हो जाए तो इट्स बेरी इजी आप जब टीम्स आउन करेंगी आपके इपने टीम्स वाली विंडो में यह एबल तो सी इस थ्री डॉट्स ओगर है जब आप इन थ्री डॉट्स को क्लिक करते हैं तो देर रखांगे यह एंग्ग्डाउंड और अगर आप इनमें से कोई भी सेट करना चाहते हैं तो यू कैन इंसर फ़र इग्जांपल अगर मुचह यह इंसर्ट करना चाहते हैं तो लिए अगर। तो यू कैन इंसर्ट सी मैंने ख्लेक किया है और अब देखेंगे मेरे बैक्ग्राउंड में एक वर्चुल बैक्ग्राउंड सेट हो गया है ठीक है यह तो उन बैक्राउंड की बात है जो अल्रेडी मेरे असेट है बट अगर मैं चाहते हूं जो वापस करना है सेम तुम्हीं यहां पर ही जो नन है I'm just clicking on this clicking on apply see now nothing is visible to me but अगर मैं कोई specific image चाहते हूं to apply see मैं आपको एक image नजर कर आ रहे हूं this image I want it as my background image ठीक है तो what I need to do यहां पर आपको उपर की तरफ plus symbol नजर आ रहे है जहां पर background effects आ रहे थे यहां पर plus symbol आ रहे है simply click on this जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो एक portion open होता है जहां पर आप अपनी file को locate कर सकते हैं where your file मेरी file desktop पे ही है this is this one so I'm simply selecting this यह वाला background add नहीं हो रहा है तो I'm trying for some other background just a second apply background effects I'm trying for the same jo support कर रहा है I'm trying to use this one I'm just simply clicking on this you मेंने select किया उसके बाद आप apply पे जब क्लिक तरेंगे तो यूवल एबल तो see the virtual background is appearing in my back I hope आपको यह concept समझाया होगा आप इसको कर वापस वैसे ही करना चाते हैं without background तो you simply need to select this none one that's it I hope आपको यह समझाया होगा thank you so much